नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher Solution के यूट्यूब चैनल पे। तो आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़, जो कि आपकी रहेगी रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए, ठीक है। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए, जो कि BEd first year second year के स्टूडेंट हैं, उनके लिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाली है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बातें आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं, जिससे कि आपको पता चल जाए कि चीज़ें कैसे चलने वाली है और कैसे चलेंगी, ठीक है। हमारे जो चैनल है ये Teacher Solution, इस पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके बताए जाते हैं। लास्ट ईयर भी मैंने आपको आपकी यूनिवर्सिटी के BEd first year second year के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए थे और वहीं से ही आपका पेपर काफ़ी हद तक 95% से लेकर 100% तक आपका पेपर आपका देखा गया था, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ आपकी रहने वाली है इस साल भी। जो हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं वो दो टाइप के आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। पहला टाइप जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में रहेगा वो आपका रहेगा यूनिट वाइज, ठीक है। पहला टाइप जो रहेगा वो रहेगा यूनिट वाइज, और दूसरे टाइप का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे वो रहेंगे आपके गैस पेपर, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको करवाने वाला हूँ यूनिट वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यानी कि जो भी आपका पेपर रहेगा उसकी आपकी फाइव यूनिट होती है, फाइव यूनिट होंगी या फिर छः होंगी, जितनी भी आपकी यूनिट होती हैं, हर एक यूनिट के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, यानी कि यूनिट फर्स्ट के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, फिर यूनिट सेकंड के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, फिर यूनिट थर्ड के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। तो हर एक यूनिट के आपको मैं मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा जो कि यूनिट वाइज कंटेंट के अंदर आएगा। यूनिट वाइज कंटेंट की खासियत क्या है? यूनिट वाइज यूनिट वाइज जो कंटेंट है आपकी खासियत उसकी ये है कि यहाँ से आपको आपका पेपर हंड्रेड परसेंट आपका फंसेगा, ठीक है। हंड्रेड परसेंट आपका यूनिट वाइज में से आपका पेपर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब बात करते हैं गैस पेपर की। ये गैस पेपर है क्या? देखो, यूनिट वाइज जो कंटेंट रहेगा उसमें काफ़ी ज़्यादा नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे, ठीक है। अगर क्वेश्चन की बात करूँ तो number of questions unit wise content में काफ़ी ज़्यादा होंगे, ठीक है। लेकिन अगर मैं गैस पेपर की बात करता हूँ, गैस पेपर में अगर मैं बात करूँ तो only twelve to fifteen, twelve to fifteen question मैं आपको गैस पेपर के गैस पेपर में बताता हूँ, ठीक है। और गैस पेपर चलते हैं आपके लास्ट में, यानी कि जब एग्ज़ाम स्टार्ट होने ही वाले होते हैं, जब एग्ज़ाम स्टार्ट होने ही वाले होते हैं तब मैं आपका बताता हूँ गैस पेपर। उस गैस पेपर में सिर्फ मैं आपको बारह से लेकर पंद्रह क्वेश्चन तक ही बताता हूँ और इन्हीं में से ही आपको पचानवे परसेंट तक आपका पेपर आपको फंसता हुआ दिखता है। लास्ट ईयर भी ऐसे ही हुआ था, गैस पेपर में से काफ़ी कुछ क्वेश्चंस आपको देखने को मिले थे, ठीक है। गैस पेपर इसलिए होता है कि अगर कोई बच्चा यूनिट वाइज कंटेंट नहीं तैयार कर पाया तो लास्ट में चलते चलते कम से कम वो गैस पेपर में से ये बारह से पंद्रह क्वेश्चन देख के जाए और इनमें से ही आपका पेपर आपको 95 परसेंट तक मिल जाए, है ना? क्योंकि कुछ बच्चे लास्ट में ऐसे भी होते हैं जो चैनल पे नए नए होते हैं, उन्हें पता नहीं चलता है और उस टाइम पे यूनिट वाइज करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल काम हो जाता है, क्योंकि यूनिट वाइज में नंबर ऑफ क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा होते हैं, ठीक है? तो गैस पेपर आपका आएगा जब आपके बिल्कुल एग्जाम स्टार्ट होने वाले होंगे। यूनिट वाइज कंटेंट आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं बीएड फर्स्ट ईयर के लिए भी, ठीक है, और BEd 2nd Year के लिए भी। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहे। रोहिलखंड यूनिवर्सिटी से अगर बीएड कर रहे हैं, बीएड फर्स्ट ईयर या फिर सेकंड ईयर में है, तो काफ़ी ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाली है। देखो, अच्छी परसेंटेज अगर आपको लानी है, ठीक है, अगर आप बीएड फर्स्ट ईयर में हैं, ध्यान से सुनना, अगर आप बीएड फर्स्ट ईयर में हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छी मेहनत करनी पड़ेगी ताकि आपकी अच्छी परसेंटेज आए, क्योंकि रोहिलखंड में जो परसेंटेज आती है वो इतनी अच्छी नहीं दी जाती है, ठीक है, काफ़ी हार्ड मार्किंग रोहिलखंड के अंदर देखी गई है, ठीक है। और फर्स्ट ईयर में अगर आपको परसेंटेज अच्छी लानी है तो उसके लिए आपको विद्या के क्वेश्चन बैंक बाय करने पड़ेंगे, ठीक है। अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो आपको विद्या के क्वेश्चन बैंक बाय करने पड़ेंगे, ठीक है। फर्स्ट ईयर में, बीएड फर्स्ट ईयर में रोहिलखंड यूनिवर्सिटी में सूर्या के क्वेश्चन बैंक बिल्कुल भी आपको हेल्प नहीं करेंगे, सच में बता रहा हूँ। बीएड फर्स्ट ईयर में रोहिलखंड यूनिवर्सिटी में सूर्या के क्वेश्चन बैंक आपके लिए बिल्कुल भी हेल्पफुल साबित नहीं होंगे। अगर आप बीएड फर्स्ट ईयर में हैं, रोहिलखंड यूनिवर्सिटी से हैं, तो आपको विद्या के क्वेश्चन बैंक बाय करने पड़ेंगे जो कि आपका हिंदी मीडियम में आता है, ठीक है। अब बात करते हैं इंग्लिश मीडियम वालों की। अगर आप इंग्लिश मीडियम से हैं तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपको इंग्लिश वाला ही सूर्या क्वेश्चन बैंक लेना पड़ेगा, चाहे वो कैसा भी हो या कैसा नहीं, ठीक है। बात करते हैं सेकेंड ईयर वालों की। अगर आप BEd 2nd Year में हैं और रोहिलखंड यूनिवर्सिटी से हैं तो आपको सूर्य का क्वेश्चन बैंक भी आप बाय कर सकते हो, हिंदी मीडियम से हो अगर, ठीक है, और विद्या का क्वेश्चन बैंक भी बाय कर सकते हो अगर आप हिंदी मीडियम से हो, है ना। तो दोनों क्वेश्चन बैंक आप बाय कर सकते हो, कोई सा भी जो भी आपकी मर्जी हो। लेकिन मैं तो यही कहूँगा कि अगर आप BEd 2nd Year में हैं और आपकी बीएड फर्स्ट ईयर में परसेंटेज अच्छी नहीं बनी है, ठीक है, अगर आप रोहिलखंड यूनिवर्सिटी से बीएड कर रहे हैं और आपकी परसेंटेज अच्छी नहीं बनी है बीएड फर्स्ट ईयर में, तो आपको क्या करना चाहिए? तो आपको क्या करना चाहिए, सूर्या अगर आपने बाय कर लिया है, ठीक है, और आपको विद्या भी बाय करना चाहिए, क्योंकि देखो क्या है कि बीएड आप सिर्फ एक ही बार ही करोगे, ठीक है ना, सीधी सी बात यह है। आप BEd 2nd Year में हो, यानी कि बीएड के फाइनल ईयर में हो, और परसेंटेज अच्छी बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बीएड के अंदर, क्योंकि ये परसेंटेज आपकी कहाँ काउंट होगी, इस परसेंटेज का दस परसेंट आपका सुपर टेट की मेरिट में काउंट होता है, क्लियर है। इस परसेंटेज का दस परसेंट आपका सुपर टेट की मेरिट में काउंट होता है। तो इसका मतलब जो आपके बीएड में जो परसेंटेज ओवरऑल बननी चाहिए वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी बननी चाहिए, ठीक है। तो इसका लालच नहीं करना है कि हमने दो दो क्वेश्चन बैंक बाय कर लिए हैं, ऐसा वैसा कोई लालच नहीं करना है। आपको परसेंटेज बीएड के अंदर अच्छी लानी होगी सेकंड ईयर की, अगर आपकी फर्स्ट ईयर में बेकार आई है, ठीक है। अगर आपने ऑलरेडी सूर्या के क्वेश्चन बैंक बाय कर चुके हो, है ना, तो सीधी सी बात है आपके आ, आठ सौ के लगभग आपके पैसे जा चुके होंगे, है ना। लेकिन आपको क्या करना है, विद्या भी क्वेश्चन बैंक आपको बाय करना है, ठीक है। आपको विद्या का क्वेश्चन बैंक भी बाय करना है अगर आपको अच्छी परसेंटेज चाहिए, क्योंकि विद्या में क्या है, आपकी लैंग्वेज की अगर मैं बात करूँ, विद्या की जो लैंग्वेज है वो काफ़ी ईजी है, ठीक है। अब इसका लालच नहीं करना है कि पैसे जो लगेंगे ज़्यादा लगेंगे। देखो अगर आपने सूर्या के क्वेश्चन बैंक बाय कर लिया तो सीधी सी बात है आपके एट हंड्रेड प्लस तो आपके मतलब रुपये खर्च हो चुके होंगे, है ना। लेकिन अगर आप अब विद्या के बाय करोगे तो सीधी सी बात है एट हंड्रेड और खर्च होंगे, यानी कि सोलह सौ का आपका बजट बैठ जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा कि अगर आप सूर्य के क्वेश्चन बैंक बाय कर चुके हो तो आप मुझसे पीडीएफ बाय कर सकते हो, ठीक है। आप मुझसे पीडीएफ विद्या के क्वेश्चन बैंक की बाय कर सकते हैं, ठीक है, ताकि वो आपको काफ़ी कम बजट में ही मिल जाए, ठीक है। 200 में, 200 में मैं आपको सारी पीडीएफ दे रहा हूँ विद्या के क्वेश्चन बैंक की हिंदी मीडियम में, ठीक है। हिंदी मीडियम में 200 में सारी पीडीएफ आपको मिल जाएंगी विद्या के क्वेश्चन बैंक की, ठीक है, जो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगी, जिससे कि आपकी परसेंटेज काफ़ी अच्छी बने अगर आप BEd 2nd Year में। तो इस चीज़ का लालच नहीं करना है कि मेरे पास तो ऑलरेडी सूर्या है, तो आपको विद्या की पीडीएफ बाय करनी पड़ेगी अगर आप सेकंड ईयर में आपको अच्छी परसेंटेज लानी है, ठीक है। और BEd 1st Year वालों की बात करूँ तो BEd 1st Year वालों की अगर मैं बात करता हूँ तो आपको सूर्या बिल्कुल भी बाय नहीं करना है, आपके लिए तो बिल्कुल भी मना है, आपको तो सूर्या बिल्कुल भी बाय नहीं करना है। आपको अगर BEd 1st Year में हो तो आपको विद्या का क्वेश्चन बैंक ही बाय करना है, वहीं से आपका पूरा पेपर आपको देखने को मिलेगा। जो आपका अनसोल्ड होता है, ठीक है, उस अनसोल्ड का सारा का सारा सॉल्यूशन आपको विद्या के क्वेश्चन बैंक में मिलेगा BEd 1st Year वालों को, ठीक है, ध्यान रखना। अब ध्यान से सुनो, BEd 1st Year में अगर आप हैं, अगर आपने कोई भी क्वेश्चन बैंक बाय नहीं किया है, ठीक है, अगर आपने कोई भी क्वेश्चन बैंक बाय नहीं किया है तो शॉप से आपको विद्या का क्वेश्चन बैंक बाय करना है अगर आप BEd 1st Year में है, ठीक है। अगर ऑलरेडी सूर्या का बाय कर लिया है, ठीक है, अगर ऑलरेडी आपने सूर्या का बाय कर लिया है और BEd 1st Year में है आप, तो सीधी सी बात है आपके पैसे तो जा चुके हैं काफ़ी सारे, है ना। तो अब आप दोबारा से विद्या का क्वेश्चन बैंक तो बाय नहीं कर सकते, जिससे कि आपके काफ़ी ज़्यादा खर्चा हो जाएगा। तो उसमें क्या करना है, आपको विद्या की जो पीडीएफ है, ठीक है, विद्या की जो पीडीएफ है वो आप मुझसे बाय कर सकते हो। बिल्कुल न्यू क्वेश्चन बैंक है जो अभी आए हैं, उस पीडीएफ को आप बाय कर सकते हो। सारी की सारी पीडीएफ वो आपको ढाई सौ रुपये में मैं आपको दे रहा हूँ BEd 1st Year वालों को, ठीक है। क्योंकि आपके क्यों ज़्यादा हैं, देखो सेकंड ईयर के 200 हैं, आपके 250 आपके ज़्यादा इसलिए है क्योंकि आपके 6 तो कंपलसरी पेपर है, ठीक है, फिर एक आपका पेडागोजी है, तो टोटल 7 पेपर है आपके, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको सारी की सारी विद्या की पीडीएफ है जो काफ़ी अच्छी लैंग्वेज में है, बिल्कुल साफ सुथरी क्लीन है एकदम, ढाई सौ रुपये में मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। तो आपके पास विद्या का क्वेश्चन बैंक भी आपके पास आ जाएगा और BEd 1st Year वालों के लिए काफ़ी ज़्यादा मस्ट है विद्या का क्वेश्चन बैंक लेना है ना, इस चीज़ का ध्यान रखना, वरना एग्जाम के टाइम पे काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगी। अब पीडीएफ बाय करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ठीक है, अगर कोई भी इच्छुक है पीडीएफ बाय करने के लिए, ठीक है, वो मुझको व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकता है, ठीक है। मैं आपको नंबर दे देता हूँ eight four four five seven nine nine three three six, ठीक है। इस नंबर का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। इस पे आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं अगर आपको विद्या की पीडीएफ चाहिए, ठीक है। अगर आप BEd 1st Year में हैं तो आपको तो विद्या के क्वेश्चन बैंक खरीदने ही खरीदने हैं, अगर नहीं खरीदे हैं तो खरीद लीजिएगा शॉप से जाके, और अगर ऑलरेडी खरीद चुके हो सूर्या के तो आपको भाई विद्या की पीडीएफ बाय करनी ही करनी है, ठीक है, क्योंकि वहीं से ही आपका पूरा पेपर आएगा। मैं ऐसे नहीं कह रहा हूँ कि मेरा कुछ लालच है, परसेंटेज आपकी अच्छी बनेगी इसलिए कह रहा हूँ मैं, ठीक है। तो इस नंबर पे आप व्हाट्सअप करके मुझे मैसेज कर सकते हो कि सर BEd 1st Year की विद्या के क्वेश्चन बैंक की पीडीएफ चाहिए, या फिर अगर आप सेकंड ईयर में हैं तब भी आप विद्या के क्वेश्चन बैंक की पीडीएफ लेना चाहते हैं तब भी आप मुझे मैसेज करके इस नंबर पर कह सकते हैं कि सर BEd 2nd Year के रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के विद्या के क्वेश्चन बैंक की पीडीएफ चाहिए। पीडीएफ जो है आपकी बेटा सिर्फ हिंदी में है, ठीक है, क्योंकि जो विद्या का क्वेश्चन बैंक है सिर्फ वो हिंदी में ही आता है, इंग्लिश में नहीं आता है। इंग्लिश मीडियम वालों की अगर मैं बात करूँ, चाहे वो फर्स्ट ईयर में है या फिर सेकंड ईयर में है, इंग्लिश मीडियम वालों को ना चाहकर भी आपको सूर्या का क्वेश्चन बैंक ही बाय करना होगा, ठीक है, क्लियर है। तो ये सारा मैंने आपको बताया है जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज से पहले मुझे आपको सब कुछ बताना था। चलिए अब वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher Solution के यूट्यूब चैनल पे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज में आज हम डिस्कस करेंगे आपके ज्ञान एवं पाठ्यक्रम यानी कि Knowledge and Curriculum के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके यूनिट फर्स्ट रहेगी। BEd 2nd year का आपका ये सब्जेक्ट रहता है। रोहिलखंड यूनिवर्सिटी से अगर बीएड कर रहे हैं और BEd 2nd year में हैं तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज हमने स्टार्ट कर दी है, चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन आपका यूनिट फर्स्ट का रहेगा, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, वो आपका ये है कि ज्ञान का अर्थ, परिभाषा एवं प्रकृति को स्पष्ट करते हुए ज्ञान की विशेषताओं की विवेचना कीजिए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ये क्वेश्चन आपका ऐसे भी पूछा जा सकता है कि ज्ञान क्या है, ज्ञान के विभिन्न प्रकार की व्याख्या उपयुक्त उदाहरणों की सहायता से वर्णित कीजिए, या फिर ऐसे भी पूछा जा सकता है कि ज्ञान की प्रकृति को स्पष्ट कीजिए, ज्ञान प्राप्त करने के मुख्य स्रोतों की चर्चा कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा इस पेपर का, ठीक है। इसको 100% आपको करके ही जाना है, ज़रूर आपको ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। इंग्लिश में कैसा आ सकता है, what is the knowledge, explain in different form of knowledge with suitable example. तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है। ऐसे भी पूछा जा सकता है कि explain the nature of knowledge, discuss the main source of attainment of knowledge. तो ये क्वेश्चन आपका भाई इंपॉर्टेंट रहेगा, इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, वो आपका यह है कि ज्ञान क्या है, ज्ञान की मुख्य विशेषताओं की व्याख्या कीजिए। एक ही क्वेश्चन है, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन और ये क्वेश्चन अभी एक ही क्वेश्चन है, ठीक है, अलग नहीं है। इंग्लिश में कैसे आ सकता है, what is knowledge, explain the main characteristic of knowledge. तो क्वेश्चन आपका एक ही है, इंपॉर्टेंट रहता है, आंसर आपको आपका एक ही लिखना है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, वो आपका यह है कि ज्ञान के प्रमुख प्रकारों का उल्लेख कीजिए, या फिर ऐसे भी आ सकता है ज्ञान के विभिन्न रूपों की व्याख्या कीजिए, या फिर ऐसे भी पूछा जा सकता है ज्ञान प्राप्त करने की विभिन्न विधियां क्या हैं, ठीक है, what are the forms of knowledge, ठीक है, clarify the meaning of knowledge, what are the different method of acquiring knowledge, या फिर ऐसे ही पूछा जा सकता है what are the different source of knowledge. तो क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, वो आपका यह है कि ज्ञान के विभिन्न स्रोत कौन-कौन से हैं, संक्षेप में चर्चा कीजिए, ठीक है, what are the different source of knowledge, discuss in brief. तो क्वेश्चन आपका बहुत ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, वो आपका ये है कि महात्मा गांधी एवं रविन्द्रनाथ टैगोर ने जिस क्रिया आधारित अधिगम की बात की है उसकी व्याख्या कीजिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। ऐसे भी आ सकता है कि टैगोर के अनुसार बाल केंद्रित शिक्षा की अवधारणा की व्याख्या कीजिए, है ना।
कैसे आ सकता है इंग्लिश में? ऐसा आ सकता है explain the concept of active active based learning as visualise by Mahatma Gandhi and Rabindranath Tagore, ठीक है। ऐसे भी आ सकता है explain the concept of child child centre education according to Tagore. तो क्वेश्चन आपका एक ही है, इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, वो आपका ये है कि सूचना और ज्ञान में क्या अंतर है। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर के शिक्षा के प्रति दृष्टिकोण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What is the difference between information and knowledge, write a short note on doctor Baba Saheb Ambedkar views of education. तो क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, वो आपका यह है कि शिक्षक की जवाबदेही से आप क्या समझते हैं। भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाला क्वेश्चन आपका रहता है, ठीक है, हर बार मैक्सिमम क्वेश्चन आपको ये देखने को मिलता है। शिक्षकों की जवाबदेही के प्रकार और कार्यों का वर्णन कीजिए, ठीक है, इस बार 2022 में भी आपको ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला था, ठीक है। What do you understand by the accountability of teacher, explain. तो क्वेश्चन आपका एक ही है, इंपॉर्टेंट रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है कि ज्ञान के विभिन्न रूपों को संक्षेप में समझाइए, ठीक है। आपको कंक्रीट एंड एब्स्ट्रैक्ट नॉलेज के रूप में आपको बताना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, वो आपका यह है कि बाल केंद्रित शिक्षा के संप्रत्यय को स्पष्ट कीजिए, ठीक है, clarify the concept of child centred education. तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका रहता है, अगेन इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अपने क्वेश्चन बैंक में इसको टिक कर लीजिएगा। तो यही थे आपके यूनिट फर्स्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मैंने आपको बताए हैं, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहें। कोई भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के BEd 1st year के अब आपकी बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए, ठीक है। यहीं से ही आपका 100% पेपर आपका आपको देखने को मिलेगा, इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपके पेपर में आपको नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। सभी के सभी क्वेश्चन आपको हमारे जो यूनिट वाइज कंटेंट चल रहा है अब स्टार्ट हो चुका है, यहीं से आपको सारा का सारा पेपर आपको देखने को मिलेगा। टेलीग्राम ग्रुप से अगर नहीं जुड़े हैं, ठीक है, चैनल पे नए हैं तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। जाएंगे तो वहाँ पे आपको Teacher Solution official group का भी लिंक मिलेगा, वहाँ पे जाके ज्वाइन हो जाना है। फिर उसके बाद आपको रोहिलखंड यूनिवर्सिटी का बीएड का ग्रुप का लिंक मिलेगा, तो वहाँ पे जाके भी आपको ज्वाइन हो जाना है। काफ़ी सारे बच्चे वहाँ पे जुड़ चुके हैं। कोई लेसन प्लान वगैरह, कोई भी पीडीएफ वगैरह चाहिए तो वहाँ पे आपको इजीली मिल जाती है, ठीक है। तो ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम चैनल को। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। और अपना ध्यान रखेगा, अपना खुद का ध्यान रखेगा, अपने घर वालों का, मम्मी पापा का, बहन भाई का, सभी का, और पढ़ते रहेगा। नमस्ते, टाटा, थैंक यू, धन्यवाद।